हेलो दोस्तों, Rashmika's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे मूली और gehunkeaatekachatpatanashta का बहुत ही चटपटा, करारा और टेस्टी नाश्ता। ये नाश्ता आप बनाकर तैयार कर सकते हैं थोड़ी सी ही देर में, और ख़ास करके मूली खाना जिन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इस तरीके से बना कर देंगे तो ज़रूर पसंद आएगा। तो ये नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो मूली ले ली है और मूली को हम छील कर धोकर अच्छे से उसके बाद हम कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे। तो मैंने ये पतले साइड से कद्दूकस कर लिया है। मूली को पतले साइड से मैंने इसलिए कद्दूकस किया है ताकि आसानी से जो मूली है वो पक जाए, और ज़्यादा मोटे साइड से कद्दूकस करूँगी तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा पकने में, तो इसलिए मैंने मूली को पतला कद्दूकस किया है। तो बस यहाँ पर हमने मूली को कद्दूकस कर लिया है बहुत ही अच्छे से, और ये देखिए मूली तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा आधा चम्मच नमक डालेंगे, और नमक हम यहाँ पर कम ही डालें क्योंकि आगे भी हमें नमक ऐड करना है, इसलिए नमक को हम कम ही डालेंगे। तो बस नमक को मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स करके रख दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको ढक के रख देंगे थोड़ी देर के लिए, तब तक हम और तैयारियाँ कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट से हम यहाँ पर आटा लगा लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो कप ले लिया है गेहूँ का आटा। तो बस इस आटे को छान लेंगे पहले ही। ये छना हुआ आटा है, इसमें हम डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक और ऑयल डालेंगे दो चम्मच। नमक हमने पहले मूली में भी डाला है तो हिसाब से ही नमक डालना। तो बस थोड़ा सा ऑयल डालेंगे दो चम्मच और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एकदम सॉफ्ट डो लगा लेंगे। एकदम बढ़िया सा आटा गूंद कर तैयार करना है, ज़्यादा गीला भी नहीं करना है आटा और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट करना है। जैसे रोटियां बनाते हैं वैसा ही आटा गूंद कर तैयार करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गूंदते जाएँगे। तो चलिए यहाँ पर हमारा जो आटा है बहुत ही अच्छे से गूंद लिया है हमने, और बाद में हम थोड़ा सा पानी लगाकर और गूंदेंगे क्योंकि थोड़ी देर आटा हमने रेस्ट के लिए रख दिया था। जब पाँच मिनट आटा रख दिया उसके बाद बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। फिर हम थोड़ा सा घी लगाकर और इसे ढक कर रख देंगे। बाकी की तैयारियां हम शुरू करते हैं। चलिए यहाँ पर हम ले लेते हैं प्याज और लहसुन की कली। तीन मैंने हरी मिर्च ले ली है। लहसुन और प्याज को हम बारीक काटेंगे। आप चाहे तो चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर हाथ से ही काट रही हूँ, मतलब चाकू से। तो एकदम बारीक बारीक चॉप करके तैयार कर लेते हैं।
तो चलिए यहाँ पर हमारा लहसुन प्याज और हरी मिर्च भी काट कर मैंने तैयार कर ली है। अब हम चेक कर लेते हैं जो मूली हमने नमक डालकर रखी है उसको। कोई कॉटन का कपड़ा ले लें और उस पर ये मूली है वो रखकर और अच्छे से प्रेस कर देंगे तो सारा पानी निकल जाएगा। तो मैं यहाँ पर हाथ से ही मूली को निचोड़ लेती हूँ और आप देख सकते हैं एकदम पानी सारा निकल गया है। यहाँ पर हमने मूली को निचोड़ लिया है और आप सोच रहे होंगे कि इसका जो सारा पानी है वो हम फेंक देंगे। नहीं, पानी हम बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे। इस पानी का आप क्या करें कि आप इसका आटा भी गूंद सकते हैं या फिर सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर आटा नहीं गूंदेंगे। ये जो पानी है आप इस तरीके से हल्का सा नमक डालकर, काला नमक डालकर पी सकते हैं जूस की तरह। सुबह सुबह खाली पेट ना पिएँ और ना ही रात में पिएँ, दोपहर में पिएँ, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा ये। और अगर इसको मतलब कि ऐसे कच्चा ना पिएँ तो हल्का सा गुनगुना करके फिर आप चाय की तरह इसे पी सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ज़्यादा फ़ायदे करता है ये, पेट के लिए तो बहुत ही अच्छा होता है और कैल्शियम तो बहुत ज़्यादा होता है इसमें, तो आप इसको बिल्कुल भी ना फेंकें। या फिर आप मूली की कोई भी सब्ज़ी या फिर दाल बना रहे हैं उसमें भी आप डाल सकते हैं ये पानी। तो पानी आप बिल्कुल भी फेंके नहीं, किसी भी सब्ज़ी में डाल सकते हैं। चलिए अब हम यहाँ पर एक पैन ले लेते हैं। पैन में मैंने दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसके बाद एक चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे। हींग डालना मतलब ज़रूरी है, हींग से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इस नाश्ते में। तो फटाफट से हम चॉप किया हुआ लहसुन, प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे और इसको हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। ज़्यादा नहीं भूनना है, बस थोड़ा-थोड़ा आप भूनना है ताकि थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा एकदम तड़के की तरह इसको पकाना नहीं है, सिर्फ सॉफ्ट करना है। तो हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जो मूली हमने निचोड़ के रखी है वो डाल देंगे। इस तरीके से मूली को हम खोल देंगे ताकि जो एकदम गोले से हैं वो ना रहें। तो फटाफट से सारे मसाले के मतलब कि जो हमने मसाला पकाया है उसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो भी थोड़ा बहुत पानी होगा इसमें मूली में वो भी जल जाएगा। तो बस यहाँ पर हरा धनिया डाल देंगे और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये छोटा चम्मच भर के लिया है मैंने, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर लिया है। और यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, बहुत ही बढ़िया से मिक्स कर लेना है। और इस नाश्ते में हमने पहले ही हरी मिर्च डाली है तो काफ़ी चटपटा नाश्ता बनेगा ये।
तो बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और दो मिनट ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि मूली हमें पकानी नहीं है। बस हल्का सा मसाले के साथ इसको मिक्स करना है और मसाले बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तो जो हमारा नाश्ता है बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो बस यहाँ पर हमने जो मसाला बनाया है मूली का वो बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है। बस ध्यान ये रखना है मूली को ज़्यादा पकाना नहीं है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर एकदम मसाला तैयार है। अब हम क्या करेंगे, पैन ले लेते हैं या फिर कढ़ाई, उसमें डाल देते हैं सरसों का तेल। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, मैंने सरसों का तेल लिया है। तो तेल को हम अच्छे से गर्म होने के लिए रख देते हैं, इतने हम कर लेते हैं नाश्ते की तैयारी। तो अब फिलिंग तैयार है, आटा भी गूंदा रखा है। अब मैंने यहाँ पर चकला ले लिया है और छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेती हूँ। तो इस तरीके से हम छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे और हल्का-हल्का हम सूखा आटा भी लगाते जाएंगे गेहूं का। तो बस पूड़ी की तरह हमें बेल लेना है, बस छोटी-छोटी पूड़ियाँ बनानी है, ज़्यादा बड़ी पूड़ी नहीं बनानी है। तो बस इस तरीके से हमें पूड़ी को बेलना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर बेल लिया और ज़्यादा मोटी पूड़ी भी नहीं बेलनी है, एकदम पतली पूड़ी बेलेंगे। तो बस यहाँ पर एक चम्मच हम मूली को, मतलब मसाले वाली मूली ले लेंगे और पूड़ी के ऊपर रखेंगे और जैसे हम मोमोज़ बनाते हैं ना, बस वैसे ही इसको अच्छे से बंद कर देना है। तो एकदम ये मोमोज़ के जैसे बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए, तो इसको हमने अच्छे से बंद कर दिया और हल्का सा उंगलियों से हम प्रेस कर देंगे। ये देखिए, देख रहे हैं आप, बहुत ही बढ़िया हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा और मूली बिल्कुल पानी भी नहीं छोड़ेगी। तो इस नाश्ते का जो है फटने का डर बिल्कुल भी नहीं है। आप बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ही सॉफ्ट नाश्ता बनेगा अंदर से। दोस्तों हम इसी तरीके से हम सारा नाश्ता बनाकर फटाफट तैयार कर लेंगे। और ये जो नाश्ता है दोस्तों बहुत ही जल्दी बन जाता है, बच्चों को खास करके बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और जो लोग मूली खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं उनको तो आप इस, इस तरीके से ज़रूर बना कर देखना, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और ये रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर हमारा जो नाश्ता है ना दोस्तों, सारा हमने बनाकर तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं कितना सारा नाश्ता बन गया है। इसको आप चाय के साथ खाना, सॉस के साथ खाना, हरी चटनी के साथ खाना और इसको आप दही के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फटाफट से यहाँ पर हमारा तेल है सरसों का गर्म हो गया है और गैस को हम मीडियम कर देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम मीडियम गैस पर इसको हम फ्राई करेंगे धीरे धीरे एकदम ज़्यादा तेज़ गैस पर इसको बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, नहीं तो अंदर तो कच्चा रह जाएगा और ऊपर से सिक जाएगा। तो इसलिए हमें धीरे धीरे इसको फ्राई करना है और उलटते पुलटते हुए फ्राई करना है ताकि बहुत ही अच्छे से कलर आ जाए और बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो नाश्ता है बस फ्राई होने ही वाला है। बस इसको पलटते रहना है जब तक ये फ्राई ना हो। ये देखिए, बिल्कुल भी ये नाश्ता फटा नहीं है, आप देख सकते हैं हल्का सा क्रैक हुआ है, फटा बिल्कुल भी नहीं है, इसमें अंदर बिल्कुल तेल नहीं गया है। तो ये देखिए इस तरीके से इतना ही फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। तो बहुत ही करारा हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है और इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो दोस्तों जब ये नाश्ता बनाएं आप तो चाय ज़रूर बनने के लिए रखते हैं, ये चाय के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप चाय के साथ नहीं खाना चाहते हैं तो हरी चटनी या सॉस के साथ भी खा सकते हैं और एक चीज़ और आप दही के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है ये नाश्ता। तो चलिए एक हम कचौड़ी को तोड़ के देखते हैं। हाँ जी, ये हमारी जो प्यारी सी कचौड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं मूली की। तो इस नाश्ते का नाम आप क्या देना चाहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताना। भाई मैंने तो इस नाश्ते का नाम जो है वो रखा है मूली की कचौड़ी। तो देखिए अंदर से कितना अच्छा लग रहा है और बाहर से तो बढ़िया दिख ही रहा है। तो आप लोग एंजॉय कीजिए और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। हम फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching, bye bye, take care.